हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम soul land episode 221 के ट्रेलर को डिटेल में एक्सप्लेनेशन करेंगे। अब जैसे ट्रेलर शुरू होता है तो हमें जैलिगा पास दिखाई देता है। इसे देखकर हम यह अंदाजा लगा सकते हैं मार्शल सोल एम्पायर ने जैलिगा पास को पहले ही कब्जा कर लिया है और खुद बीबी डोंग इसे कमांड कर रही होती है। अब अगले सीन में हमें एल्डर यूगॉन को दिखाई जाता है, जो कि अपनी कुछ इलाइट सोल मास्टर के साथ बैटलफील्ड निगरानी करने के लिए निकले हुए हैं। शायद बीबी डोंग ने एल्डर यूगॉन को टियांडो आर्मी रस सामग्री का पता लगाने के लिए भेजा है, ताकि उन सभी सामग्री को नष्ट करके टियांडो आर्मी कमजोर किया जा सके। इसी वजह से एल्डर यूगॉन यहाँ पर आया होता है और इस सीन में एल्डर यूगॉन कहता है कि वो टांगशन को कहीं पे ही ढूंढ निकालेगा और ओल्ड गोस्ट मास्टर की मौत के बदला जरूर लेगा। इसके बाद वो टियांडो आर्मी को भी एक एक करके मारेगा। अब फिर से सिम चेंज होता है और हमें टियांडो आर्मी के पास एम्परर सुबैंग को दिखाया जाता है, जो कि अपनी आर्मी के जनरल के साथ मीटिंग हॉल में जा रही होती है। कैंप के अंदर टैंक्शन को बैठा हुआ देखकर उसे भाव करता है। तभी सेना के जनरल सभी को बताता है कि जैलीगा पास पर कब्जा करना नामुमकिन है, क्योंकि मार्शल सोल एम्पायर ने पहले ही कब्जा कर लिया है और इस लड़ाई की वजह से हमारी सेना की हालत और भी ज्यादा बिगड़ जाएगी। इसके बाद टैंक्शन कुछ सोचते हुए सभी से कहता है, भले ही मार्शल सोल एम्पायर ने जैलीगा पास पर कब तक है रिया हो, लेकिन उसके कारण उन्हें भी कुछ नुकसान हो सकता है। यह बात सुनकर सभी लोग शौक हो जाते हैं और टैंक्शन और देखने लगती है। इसके बाद टैंक्शन उन्हें अपनी योजना बताता है। अपनी बात पूरी करने के बाद सभी से कहता है, दुश्मन को हराने का यही मौका है, क्या आप इसे जाने देंगे? इतना कहते ही यह ट्रेलर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। होप गाइज आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दो।